आम जनता उनकी तरफ है जो भ्रष्टाचार के लिए लड़ने तो आए थे पर खुद ही भ्रष्टाचार हो गए। आज नरेंद्र मोदी का आप देखिए कि उन्होंने भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ी और वो भ्रष्टाचार को जीरो टॉलरेंस पे लेके चलते। पर अरविंद केजरीवाल का देखिए पूरी की पूरी पार्टी कैसे करप्ट हो गई। आम आदमी पार्टी का आधा का आधा पंजाब का कैबिनेट जेल में है, दिल्ली का आधे से ज़्यादा कैबिनेट जेल में है। खुद अरविंद केजरीवाल कहते थे कि अगर ईडी हमारे घर पे आएगी तो ईडी मुझे लेके नहीं जा सकती क्योंकि मेरे पास इतने सबूत है कि उनको घर वापसी जाना पड़ेगा। पर सीढ़ी से घसीटते हुए ईडी लेके गई, उनको न्याय न्याय वहाँ से क्या नाम है जमानत नहीं मिल पा रही। इससे जनता को पता है, दिल्ली की जनता और पंजाब की जनता और देश की जनता जानती है कि अरविंद केजरीवाल वो ठग था जिसने किस तरीके से ठगबंधन के साथ गठबंधन किया और भ्रष्टाचार का समर्थन किया। अन्ना हजारे को धोखा देने वाला व्यक्ति, आ, उसके बाद आप आइए अन्ना हजारे को धोखा देने वाला, कुमार विश्वास को धोखा देने वाला, दिल्ली की जनता को धोखा देने वाला, पंजाब की जनता को धोखा देने वाला, कह रहा था कि यमुना साफ कर देंगे पाँच सालों में, कह रहा था वायु साफ कर देंगे, काम तो कुछ किया नहीं, सारा का सारा घोटाला किया। स्कूल में, बसों में, जल विभाग में, बिजली विभाग में, हर विभाग में छोटे से छोटा हर चीज़ घोटाला में है। तो जहाँ ये आए थे आटा में नमक मिलाने के लिए, ये पूरा का पूरा नमक का डब्बा ही नील गए।
तो आम जनता तो पहले इनके साथ पूरा समर्थन था आम जनता का, लेकिन जैसे जैसे ये भ्रष्टाचार इनके खुलते गए, दिखते गए, आम जनता समझ गई है। आज ये कह रहे हैं हम भ्रष्टाचार नहीं है, संजय सिंह जंतर मंतर में भूख हड़ताल कर रहे हैं। मैं उनसे ये कहना चाहता हूँ, एक बार तो शराब घोटाले का बता दो, जो नहीं है तो खुल के न्यूज़ में आके क्यों नहीं न्यूज़ में आके बताते कि हमने कोई घोटाला नहीं करा, क्योंकि जनता समझ आएगी। स्कूल का तुम कह रहे हो, स्कूल का इन्होंने कहा जी हमने टॉप क्लास स्कूल बनाया, स्कूल में जाके एक बार बिना के बताए न्यूज़ वाले स्कूल में चले जाएं, उनको स्कूल की सारी औकात पता चल जाएगी। दिल्ली बोर्ड का आप कह रहे हो, दो रानी बाग में चले जाओ, दो घंटे पहले पानी चलाना पड़ता तब जाके पानी साफ आता, उसमें भी स्मेल आती है गटर के पानी की। तो आप बताओ कहाँ दिल्ली सेफ है, कहाँ सेफ है दिल्ली बता दो। स्कूल घोटाला, स्कूल में चले जाओ बिना न्यूज़ वाले तो आपको दिल्ली का पता चल जाएगा सरकारी स्कूल की क्या हालत है। सब ये कहते हैं पढ़ाई पढ़ाई, कहाँ की पढ़ाई हो रही है मेरे को बता दे।
सर रही ईडी की और कोर्ट का, तो जब प्राइम मिनिस्टर पे इंक्वायरी हो सकती है तो दिक्कत क्या है? अगर उन पे दिक्कत हो गई, उन पे इंक्वायरी हो गई तो अब जज सही है। आप पर अगर हो गई तो जज भी बिका हुआ है, वकील भी बिके हुए हैं, ईडी भी बिकी हुई है, सब बिका हुआ है आप पे। इसमें डरना क्या है? अगर आप सही हो, आप सामने सब, इतनी आसानी से कोई भी इतने बड़े आदमी को बंद नहीं कर सकता बिना सबूत के। कुछ तो प्रॉब्लम होगी, हम नॉर्मल आदमी है, इतनी आसानी से इतने बड़े आदमी को कोई बंद नहीं कर सकता मेरे हिसाब से तो। और जब ईडी प्राइम मिनिस्टर पे एक्शन ले सकती है, बड़े-बड़े अधिकारी पे, फिर आप अपनी बारी में क्यों, अपनी बारी में क्यों करते हो ऐसे?
ऐसा है, अगर तुमने गलत करा है तो जांच तो होनी चाहिए, और नहीं भी करा है तो भी जांच होनी चाहिए।
तुम्हारे लिए ईडी ने नोट नोटिस भेजी है, तुम क्या इंतजार कर रहे थे? तो मैं अगर हम मैं कह रहा हूँ अगर नैतिकता के आधार पर तो इन्हें फर्स्ट नोटिस में ही खड़ा हो जाना चाहिए था। और तुम्हारे ही पार्टी के नेता कैलाश गहलोत एक नोटिस पे क्यों पहुंच गया अपनी सफाई देने के लिए?
सही बात है, सही बात
हैं? और यही यही चीज़ है कि जब तुमने जो कहा था वो उसमें आप तुम ही खड़े नहीं हो। जो तुमने रामलीला मैदान में कहा था उस पर आज तुम कितना प्रखर हो, कितना खड़े हो, हैं? तो यही चीज़ है, बढ़िया कर रहे हैं। अगर जांच हो रही है तो जांच होनी चाहिए, जांच से क्या दिक्कत है, जांच से क्या भागना है? और अगर तुम इतने पाक साफ हो तो अपना पासवर्ड बताओ ना। पासवर्ड अपन क्यों नहीं बता रहे हो आप? पासवर्ड आपको बताना चाहिए।
उसको एकदम रिजाइन कर देना चाहिए। और वैसे ये बात सही भी है, वो आएगा। देखो 2019 में भी ऐसे हुआ, उसने क्या किया, कांग्रेस के अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया, तो उसने कांग्रेस से तो स्टेप डाउन नहीं। अभी भी मैं कह रहा हूँ कि अभी उसको तो मुझे लगता है कांग्रेस छोड़ के ना वो ननिहाल चले जाना चाहिए। अगर इस बार, अगर वो इस बार देखो 400 सीटें पक्की हैं एनडीए की और 370 BJP की, तो उसको ननिहाल चला जाएगा। ऐसे सोनिया गांधी ने भी जब उसका राजीव गांधी का मर्डर हुआ था, असैसिनेशन हुआ था, तो उसने भी ब्रेक लिया था, आपको शायद याद होगा। तो इसी तरह इनको भी चले जाना चाहिए। और ये बिल्कुल ये जाएंगे, ये जाएंगे नहीं, ये इनका देखो, इनका काम यही है, पीछे से गवर्नमेंट चलाते हैं। जो भी अध्यक्ष है, चाहे वो मल्लिकार्जुन खड़गे है या कोई और है, चाहे ये पूरी पार्टी को पीछे से चलाते हैं। अगर मनमोहन सिंह भी प्रधानमंत्री बना, इतना अच्छा अर्थशास्त्री था, उसको भी इन्होंने पीछे से चलाया, नरसिम्हा राव को भी पीछे से चलाया, तो ये कभी नहीं जाएंगे नहीं। बिल्कुल इनको नैतिक तौर पर रिजाइन दे देना चाहिए मेरे हिसाब से। अब जनता जवाब दे रही है इनको।
बिल्कुल सही बात है, राहुल गांधी को घर बैठ जाना चाहिए क्योंकि उनसे नहीं हो पाएगा। क्योंकि राहुल गांधी में जो फील्ड का नॉलेज है उसको लोगों का दर्द नहीं पता है, लोगों के साथ जो है बहुत सारी घटनाएं होती है वहाँ पे जा नहीं पाता है वो, ठीक है। BJP आने से इस देश का बहुत ही फायदा हुआ है, ठीक है। तो मेरे हिसाब से BJP वाकई में 400 पार है और BJP सरकार बना रही है और, और कांग्रेस का जाने का वक्त आ चुका है, कांग्रेस खत्म होने वाली है।
नहीं, स्टेप डाउन तो ऐसा है कि हर पॉलिटिशियन का हक है लड़ाई लड़ना, मतलब ये लड़ाई का मौका है, तो ये उनकी मर्जी है राहुल जी की, अगर वो स्टेप डाउन करना चाहें या ना करना चाहें। लेकिन काफ़ी साल से वो कर रहे हैं तो I don't think कि वो पीछे हटेंगे। अब प्रशांत किशोर ने अपने आप बिना मांगे एडवाइस दे दी है तो उनकी मर्जी है, कोई क्या कह सकता है। चाहे प्रशांत किशोर चाहे जितने बड़े बड़े वो मतलब पॉलिटिकल वो एडवाइज़र हो, लेकिन किसी को ये कहने का हक नहीं है कि आप बैठ जाओ।
देखिए, ये तो अब ये है कि उनको कोई फ़ायदा ही नहीं है, क्योंकि 400 सीट पार आ गई है। अब लिख के दे लिए, हमारे यहाँ 26 अप्रैल का चुनाव है, 26 अप्रैल के बाद रिजल्ट देख लेना आप। क्योंकि BJP ने काम करके दिखाया, राम मंदिर बना दिया और राजा महेंद्र प्रताप यूनिवर्सिटी बना दिया, जेवर एयरपोर्ट बना दिया। अब ये और क्या चाहिए? सड़कें पूरी वीआईपी बना दी, और क्या चाहिए? रोजगार ना चाहिए, क्या चाहिए?
अब जनता भी अब ये बताइए, घर पर जो सिलेंडर पहले लाइन लगती थी, अब सिलेंडर कहाँ लाइन लग रही है? अब घर पे मोबाइल पे ऑनलाइन बुक कर दीजिए, घर पे देने चला जाता है वो। और इससे ज़्यादा क्या चाहिए? राशन भी राशन भी क्या अपना अनाज उबाल रहे हैं, राशन खा रहे हैं, और क्या चाहिए?
उसे उन्हें स्टेप डाउन कर लेना चाहिए। वैसे अगर उसके खिलाफ, अगर मतलब उनके कांग्रेस के अलावा और भी कोई अच्छे कैंडिडेट है, अगर वो आए तो लोगों का रिझाव और होगा। अभी रिझाव ऐसा है कि कांग्रेस वर्सेस अगर आप मोदी को देखते थे डायरेक्ट, और मोदी इज़ अ लाइक अपने में वो अलग ही पर्सन है, तो लोग यूथ हुए, जैसे हमारे से यूथ हुए, तो हम प्रेरणा लेते हैं, तो इसलिए हमें सब उनको सपोर्ट करते हैं। अगर कांग्रेस में भी कोई ऐसा लीडर आएगा तो डेफिनेटली कांग्रेस को भी सपोर्ट किया जाएगा। पर आप जैसे राहुल गांधी को देखते हो तो उस बंदे को पता ही नहीं कि करना क्या है, चल क्या रहा है, तो ये बहुत बड़ी उसमें नकारात्मक लोगों में आ जाती है कि यार इस बंदे को तो पता ही नहीं है, इसलिए कांग्रेस आजकल नीचे डाउन जा रहा है।